हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका मूवीज़ एक्सप्लोरर चैनल में, जहां आज हम WHEEL OF TIME के फर्स्ट सीजन के लास्ट एपिसोड को एक्सप्लेन करेंगे। पर उससे पहले सेवेंथ एपिसोड की कहानी को शॉर्ट में समझते हैं। सेवेंथ एपिसोड में Moiraine और बाकी लोग पोर्टल यूज़ करके निशाचर जहां कैद है वहां जाने वाले थे, पर मैनशेनशिन नाम की एक शैतानी हवा रास्ते में आई, जिसके वजह से सारे लोग फेलडारा नाम के शहर में रुके थे, जो कि Lan का गाँव था। वहाँ Moiraine ने एक लड़की के हेल्प से सारे बच्चों का फ्यूचर देखा, पर फिर भी Moiraine को असली ड्रैगन कौन है ये पता नहीं चला। उसी रात Rand को पता चलता है कि वही ड्रैगन है और वो पहले से ही ड्रैगन के पावर्स को यूज़ करता आ रहा है। फिर Rand Moiraine को ये बात बताता है और दोनों संचार चक्षु नाम के जगह जाने निकलते हैं, जहाँ पहले के ड्रैगन ने निशाचर को कैद किया था। तो इसकी बात की कहानी एपिसोड एट में देखेंगे, इसीलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो एपिसोड एट की शुरुआत होती है तीन हज़ार साल पहले की कहानी से, जहां हम देख पाते हैं कि तब की दुनिया बहुत ज़्यादा डेवलप थी। फिर हम तीन हज़ार साल पहले के ड्रैगन को देखते हैं, जो कि एक एसेडाई से बात कर रहा था। ड्रैगन कह रहा था कि उसे कुछ एसेडाई की सेना चाहिए ताकि वो निशाचर को बंदी बना सके, पर यह करने से वो एसेडाई मना कर देती है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि ड्रैगन से थोड़ी भी चूक हुई तो निशाचर को उनकी शक्ति के बारे में पता चल जाएगा, और अगर ऐसा हुआ तो दुनिया जो डेवलप हुई है वो फिर से बर्बाद हो जाएगी। पर ड्रैगन उसकी बात नहीं सुनता और निशाचर से लड़ने जाता है, जिसमें वो निशाचर को कैद तो कर लेता है मगर खुद हार जाता है, जिसके रिजल्ट में निशाचर पूरी दुनिया को कई साल पीछे लेके आता है। इसीलिए प्रेजेंट टाइम में हमें वो चीज़ें नहीं दिखती जो पहले डेवलप थी। अभी प्रेजेंट में हम सबसे पहले फेलडारा शहर में क्या हो रहा है इसके बारे में देखेंगे। Egwene Rand को ढूंढने के लिए वहाँ से निकल रही होती है, पर तभी वह Perrin आके उसे समझाता है कि वो लोग कहाँ गए हैं ये उन्हें नहीं पता, इसलिए उनके पीछे जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहीं दूसरी तरफ Nynaeve Lan को मिलने जाती है और Lan कहता है कि Moiraine कहाँ गई है ये उसे नहीं पता चल रहा, क्योंकि Moiraine ने उसे बंधन तोड़ दिया है। पर Nynaeve Moiraine को ट्रैक कर सकती थी और इसी की हेल्प से Nynaeve त्रासक के हमले के बाद Moiraine को ढूंढ सकी थी। Lan Moiraine को ढूंढ नहीं पा रहा था, इसलिए वो Nynaeve से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे बताए कि Moiraine को ट्रैक कैसे किया जाए। फिर Nynaeve अपनी पावर यूज़ करके Moiraine को ढूंढने का ट्राई करती है, पर उसे वो नहीं मिलती और तभी वह Egwene आती है। Egwene भी अपनी शक्ति यूज़ करके ट्राई करती है, पर उसे कुछ आवाज़ें आती है, जिससे वो समझ जाती है कि फेलडारा शहर में एक बड़ी मुसीबत आने वाली है। इसलिए सारे लोग उस होटल की लड़की से पूछने जाते हैं कि आगे क्या होने वाला है, क्योंकि वो लड़की फ्यूचर देख सकती थी। लड़की देखती है कि Nynaeve का चेहरा जल रहा है और फेलडारा के सोल्जर्स मर रहे हैं, और तभी एक इमरजेंसी अलार्म पूरे शहर में बजता है, जिससे पता चलता है कि कोई बड़ी मुसीबत आ गई है। फेलडारा के महाराज को समझता है कि उनके गांव पर त्रासक लोगों ने हमला कर दिया है और सारे लोग मिलकर लड़ाई की प्लानिंग करने लगते हैं।
इसके बाद फैलडारा के महाराज लड़ाई के लिए तैयार हो रहे होते हैं और वो अपनी बहन से कहते हैं कि हम ये लड़ाई नहीं जीत सकते। पर उनका ये प्लान था कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तक इन त्रासक की सेना को रोक के रखना, ताकि बाकी के शहर को तैयार होने का वक्त मिल सके। महाराज की बहन को भी एसएडआई की पावर यूज़ करना आता था, इसलिए वो कहती है कि वो भी इस लड़ाई में उनकी हेल्प करेगी। तभी त्रासक की सेना फैलडारा के पास आती है और शहर के सारे लोग शहर से बाहर निकलने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ महाराज की बहन लड़कियों की एक आर्मी बनाती है और ऐसे लड़कियाँ ढूँढने लगती है जिन्हें थोड़ी सी भी पावर यूज़ करना आती हो। वह त्रासक फैलडारा महल तक पहुँच जाते हैं और फैलडारा के महाराज को मार देते हैं। महल के अंदर पेरिन और लोयाल कुछ सैनिक की मदद कर रहे होते हैं, जो कि एक बॉक्स को ढूंढ रहे थे। वो बॉक्स एक डिवाइस होता है जिसे बजाकर हज़ारों साल पहले के योद्धा उनकी मदद करने आएँगे, पर इसे सिर्फ़ ड्रैगन ही बजा सकता है। फिर हमें वही फेरी वाला दिखता है जो हमें एपिसोड वन में दिखा था। वो फेड़ के साथ फैलडारा के महल में घुस जाता है। इसके बाद वो पेरिन के पास आता है और लोयाल को मारकर उससे उस बॉक्स को छीन लेता है। बॉक्स लेने के बाद फेरी वाला कहता है कि वो हर बार दो नदी गाँव में इन पाँच बच्चों पर नज़र रखने आता था। आगे फेरी वाला कहता है कि भले रैंड ड्रैगन है, पर इस खेल में पाँचों बच्चों का हिस्सा बराबर है, यानी पाँचों लोगों की इंपॉर्टेंस इस लड़ाई में सेम है। वो ये भी कहता है कि जो हमला पहले हुआ था, वो उन बच्चों को मारने नहीं, बल्कि उनको यहाँ लाने के लिए हुआ था। और ऐसा बोल के फेरी वाला वो बॉक्स लेके जाता है। वही लड़ाई के मैदान में राजा की बहन के साथ Egwene और Nynaeve भी जुड़ जाती है, क्योंकि उन दोनों को भी मैजिक यूज़ करना आता था। राजा की बहन अपनी शक्ति से सारे लड़कियों से कनेक्ट हो जाती है और सारे लड़कियों की शक्ति से वो त्रासक की पूरी सेना को चुटकी में ख़त्म कर देती है। पर लड़ाई जीतने के बाद भी वो रुकती नहीं, क्योंकि ये पावर ही ऐसी थी कि जिसने इसे यूज़ किया वो इसके पीछे पागल हो जाता है। पावर के ओवर यूज़ के वजह से राजा की बहन जल के मर जाती है और उसी की वजह से Nynaeve और Egwene भी जलने लगती है। पर Nynaeve किसी तरह Egwene को उस कनेक्शन से बाहर करती है और उसे बचा लेती है, पर खुद जलकर मर जाती है। Nynaeve को मरा हुआ देख Egwene अनजाने में कुछ ऐसे पावर्स को यूज़ करती है जिससे Nynaeve फिर से ज़िंदा हो जाती है। और फैलडारा की शहर की कहानी इस एपिसोड में यही खत्म हो जाती है। पर आप सोच रहे होंगे कि खुद के गाँव में इतनी बड़ी लड़ाई हुई तो Lan इस लड़ाई में कहीं पर क्यों नहीं था। असल में Lan लड़ाई शुरू होने से पहले ही Moiraine को ढूँढने निकल गया था। तो अभी यहाँ से हम Moiraine और Rand के साथ लास्ट एपिसोड में क्या हुआ ये देखेंगे। Moiraine और Rand उसी डेंजरस जगह से निशाचर जहाँ कैद है वहाँ जा रहे होते हैं और Rand वहाँ कुछ लोगों को देखता है जो कि मर गए होते हैं। Moiraine कहती है कि ये वो लोग हैं जो खुद को ड्रैगन का अवतार समझकर निशाचर को मारने आए थे, पर वो यही मर गए। Moiraine आगे कहती है कि ये जगह निशाचर से शुरू होती है और सामने आने वाली हर चीज़ को सड़ा देती है। थोड़ा दूर चलने पर Moiraine को सात मीनार वाली जगह दिखती है, जो कि असल में Lan का घर था, पर निशाचर के इफेक्ट की वजह से वो भी बर्बाद हो गया। इसके बाद Rand सो जाता है और डर के मारे उठता है और कहता है कि सपने में उसने निशाचर को देखा।
Moiraine उसे शांत ही कर रही होती है कि तभी वह निशाचर आके Moiraine को मार देता है और हमें पहली बार निशाचर का चेहरा देखने मिलता है। निशाचर Rand को कमज़ोर और एक बेवकूफ़ ड्रैगन बोलता है, क्योंकि पिछले बार वो 99 एसएडआई के साथ आया था, पर अभी सिर्फ़ एक के साथ। Rand जब निशाचर से बात कर रहा होता है तो उसे डाउट आता है कि ये सब एक सपना है, इसलिए वो खुद को मार देता है और सही में वो एक सपने से जाग जाता है। Moiraine असली में ज़िंदा होती है और Rand से पूछती है कि उसने सपने में क्या देखा, पर Rand उसे कुछ नहीं बोलता और वहाँ से चलने लगता है। चलते चलते Moiraine Rand को एक मूर्ति देती है, जिसमें हज़ारों लोगों ने अपनी शक्ति स्टोर करके रखी है। Moiraine कहती है कि निशाचर की लड़ाई के दौरान ये शक्ति तुम्हें हेल्प करेगी। Rand कहता है कि उसे भी पावर्स को यूज़ करना सीखना है, पर Moiraine उसे समझाती है कि लड़ाई के दौरान Rand खुद ही पावर्स को यूज़ करना सीख जाएगा। फाइनली दोनों वहाँ जाने के बाद Rand को कुछ बातें याद आने लगती है। Rand को याद आता है कि कई साल पहले उसने इसी जगह लड़ाई लड़ी थी, पर उस वक्त क्या हुआ था एग्जैक्टली उसको याद नहीं। Rand नीचे लगे हुए एक निशान को टच करता है और एक ड्रीम में पहुँच जाता है। Rand एक घर में होता है और बाहर Egwene एक बच्चे के साथ होती है। Rand समझ जाता है कि ये सब एक ड्रीम है जिसमें वो अपनी ड्रीम लाइफ जी रहा है। Rand देखता है कि Egwene उसकी बीवी है और उन दोनों को एक छोटी बच्ची है, बट रियल में Moiraine Rand को सपने से जगाने की कोशिश कर रही होती है, पर तभी वह निशाचर आकर Moiraine से उसके सारे पावर्स छीन लेता है। वही Rand के सपने में Rand इस वाली लाइफ से बहुत ज़्यादा खुश होता है, पर तभी सब कुछ पॉज हो जाता है। निशाचर आकर Rand से कहता है कि ये सपना Rand हकीकत में बदल सकता है, पर तभी जब वो निशाचर से हाथ मिला ले। रियल वर्ल्ड में Moiraine निशाचर को Rand को मारने की धमकी दे रही होती है, क्योंकि अगर Rand ने निशाचर से हाथ मिलाया तो वो यहाँ Rand को ही मार देगी। वही सपने में Rand इस ड्रीम को हकीकत में लाने के लिए तैयार हो जाता है और निशाचर उसे ये कैसे करना है ये सिखा रहा होता है, पर तभी Rand को समझ आता है कि ये उसकी ड्रीम लाइफ है, ना कि Egwene की। Egwene एक विदुषी है और वो कभी नहीं चाहेगी कि उसकी शादी हो, इसलिए Rand अपनी सारी पावर्स उस मूर्ति में कलेक्ट करने लगता है और सपने से भी जाग जाता है। सारी पावर कलेक्ट होने के बाद वो निशाचर को वहाँ से गायब कर देता है। निशाचर के जाने के बाद Rand डिसाइड करता है कि वो वापस नहीं जाएगा, क्योंकि उसने पावर्स मिलने के बाद वाली पागलपन को महसूस किया था और Rand नहीं चाहता कि इसी पागलपन में वो किसी अपने की जान ले ले, इसलिए सबकी सेफ्टी के लिए Rand वहाँ से चले जाता है। तभी वहाँ Lan आता है और Moiraine उसे कहती है कि इसके बाद वो अपनी शक्तियाँ यूज़ नहीं कर पाएगी। Moiraine Lan को एक मनी दिखाती है जो Rand ने लड़ाई के वक्त तोड़ा था। Lan कहता है कि इस पत्थर को ड्रैगन की पावर भी नहीं तोड़ सकती, पर Rand ने इसे अकेले तोड़ा था। तभी Moiraine बोलती है कि असलियत में ये तो जंग की शुरुआत है, असली जंग तो इसके बाद होने वाली है। और ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। पर एपिसोड के लास्ट में हम मैट को देख सकते हैं जो वापस उसी श्रापित शहर गया है, जिसका मतलब उस पर अभी भी वो साया हावी है। एपिसोड के एंडिंग में हमें एक सीन दिखता है जहाँ एक छोटी बच्ची एक आइलैंड पे खेल रही होती है और तभी उसके आइलैंड के सामने कुछ नाव आते हैं जिसे कुछ औरतें चला रही होती है और सामने आने वाली हर चीज़ को वो अपने पावर से डिस्ट्रॉय कर रही होती है।
तभी वो सारी औरतें अपनी पावर्स यूज़ करके उस आइलैंड को जगह से हटाने के लिए एक बड़ी वेव बना लेती है, जिसके सामने वो छोटी बच्ची थी और सीज़न वन यही ख़त्म हो जाता है। तो अभी इस सीरीज़ के बाद आपको कौन सी नई मूवीज़ या सीरीज़ की एक्सप्लेनेशन चाहिए वो मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताना। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपकी डिमांड को फुलफिल कर सकूँ और मेरे चैनल को प्यार दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए this is movies explorer signing off.